70,000 सिच्छक भर्ती को एक सब्ता में पूरी करने के निर्देश दिये गए हैं। निर्देश देना सही है लेकिन सुप्रीम कोट में मामला रिजर्व होने के साथ, पेंडिंग होने के साथ सामान अभ्यार्धियों का क्या होगा। 12,460 को पूरी करने के लिए निवेदन किया गया है, किस को किया गया है ये बताएंगे, उन 70,000 कैसे पूरी होगी क्योंकि पिछड़ा आयोग की जो जुलाई की रोक है वो अभी भी लगी हुई है। उसके बाब जूद 31,000 से जादा अभ्यार्धियों को निक्ति पत्र बितरित करने की बात की जा रही है, तो किस आधार पर की जाएगी, कैसे मेरिट बैनाई जाएगी, इन सभी सवालों के जवाब इस वीडियो में मिलेगा, तो नमस्कार दोस्तों, इस वीडियो को लाइक प्रियंका गांधी जी ने ये आवाज उठाई है, सून जनपत के अभ्यार्धियों के लिए, इसके बिरोध में जो विरोधी धल हैं, वो लगातार ये बाते कह रहे हैं कि प्रियंका गांधी जी को सून जनपत के अभ्यार्धियों ने गुमराह किया है, और उनको गुमरा जुशाने के नोग्री कर रहे हैं, हमारी भी नोग्री जाने के चांसेज बनेंगे, क्योंकि अगर सून जन्दपत को नोग्री नहीं तो सुप्रीम कोर्ट इस पर जरूर कुछ ऐसा निर्देश दे सकती है कि इनको भी नौकरी नहीं यानि कि इस भारती प्रक्रिया को पूरी तरह से समाप्त भी कर सकती है तो इसलिए उनको डर है इसलिए वो बिविन प्रकार की अफवाएं फैला रहे हैं और सभी अभ्यारतियों को गुमराह कर रहे हैं जिसके चलते ये काफी लोगों के मन में है कि क्या होगा तो यहाँ पर बताने कि प्रियंग्या गानी जी ने योगी आदितिनाजी जी को एक पत्र लिखा है और वहाँ पर उनसे निवेदन किया है कि सूनी जन पत के जौप विहारती है उनको जल से जल निक्ति पत्र दिया जाए और इस मामले को कोट से जल से जल निस्तारा करवाया जाए ये हैं यहाँ पर सभी चीजे कही गई है साथ में यहां पर देखेंगे कि भरतियों में तेजी लाने के लिए उत्तर प्रदेश के मुख्यमंत्री ने एक आदेश जारी किया है जहां पर कहा है कि बेसिक सिच्छा विवाग की जो उनातर जार सिच्छक भरती है उसमें रोक के बावजूद जो 31,661 पद हैं उन्हें ज जल से जल भरा जाए उन्हें जल से जल यहां पर भरा जाए और उसे भरने का निर्देश जारी किया गया है लेकिन बेसिक सिच्छा विवाग का भी निर्देश नहीं क्योंकि आज और अभी वार है कल सोमवार को इसका निर्देश देखने को आपको मिल सकता है पूरी कौं 60 अभ्यारतियों के उनकी लिष्टा तयार की जाएगी जहाँ पर केवल 8000 सिच्छा मित्र हैं और उसके बाद सामान की जो सीटे हैं वो केवल 7000 के आसपास बचने वाली हैं साथ में सरकार ने एक और चीज़े यहाँ पर अपडेट कर दी हैं कि अब जो सरकारी नौकरिया होंगी वहाँ पर 60 प्रतिस्त जो भी सीटे होंगी वो आरच्छन पद में डाली जाएंगी यानि कि अब सामान की केवल 40 पद का ही आरच्छन मिलने वाला है आगे चलके फिर यहाँ पर आगे आप देखेंगे कि यह जो सबसे बड़ा यहाँ पर अपडेट करके रखा है उत्तरप्रदेश शरकार के द्वारा कि योगी शरकार नौकरियां देने में पिछली सरकार से आगे निकल गई है ऐसा नियूज पत्र के माध्यम से कहा गया है नादम सबस बड़ा यहाँ पर जूट यह फालाया जा रहा है कि सबसे इन्हों ने रोजगार दी है तीन लाग से जादा भरतियां पूरी कर दी है ऐसा कुछ भी यहाँ पर नहीं है आप देख सकते हैं सबी अभ्यारती जो इस तरह के तैयारियां करते हैं उनको पता है कि कितना सच है यहाँ पर उसके बाद यहाँ पर आप देखेंगे कि देखिए जो जिला वंटन है जिला वंटन में बदला होने वाला है यहाँ पर 36,206 अभ्यारती ऐसे होंगे जो 69,000 सिच्छक भरती से बाहर हो जाएंगे अब जो बच्चे यहाँ पर जो अभ्यारती बच जाते हैं उन साल तक बैठाल के रखा जाएगा तुरंत निक्ती नहीं मिलने वाली है यहाँ जारी होता है तो जो 31,000 अभ्यारतियों का जो मेरिट जारी होगी जो निक्ती पाएंगे वही यहाँ पर सही हो पाएंगे और इनको काफी लंबा इंतजार करना पड़ सकता है काफी संघर्स क करना पड़ सकता है यह यहाँ पर तय है ठीक है उसके बाद यहाँ पर अध्याबकों की जो भरती है उस पर सक्त निर्देश दिये गए हैं अब इस निर्देश को बेसी सिच्छा विवाकिस प्रकार से फॉलो करता है क्योंकि सबसे बड़ी अपडेट सुप्रीम कोर्ट मे यह मामला बेंडिंग है बेसी सिच्छा के अधिकारी इसको कैसे भरती प्रकार को सुरू करते हैं यह कल देखने वाली बात रहेगी साथ में पिछड़ा आयो उन्हें जो रोग लगाई है उस पर भी कोई मामला भी निस्तरित नहीं हुआ है उसके बावजूद कैसे भरती प्रकारीया को सुरू करने का निर्देश जारी करता है या सीम ऑफिस के लिए एक दूसरा लेटर जारी करता है कि ऐसी समस्या है ये कल आपको पता चल जाएगा क्योंकि आज छुट्टी का दिन होने का आगर ये सबी चीज़ें आपर नहीं पता चलेंगी साथ में बिभिन सभी अभ्यार्थियों को निक्ति पत्र मिल सकते हैं ऐसी समभावना यहां पर बताई जा रही है इसके चलते ठीक है लेकिन साथ में कुछ समचार पत्रों के माध्यम से सच भी बताया गया है कि आसान नहीं होगा सिच्छक भरती को पूरा करना क्योंकि पिछड़ायों की र बाहर होंगे जो अपनी नोकरी गवाएंगे उनकी नाराजगी भी तो सरकार को जहलनी पड़ेगी यह भी यहां पर साथ तौर बताये गया है क्योंकि नोकरी पाने वाले केवल 31,000 है और 36,000 से जादा 35,000 से जादा अभ्यार्थि तो बाहर का रास्ता यहां पर देखेंगे तो उनको भी यहां पर नाराजगी होगी कि ऐसा कैसे हो रहा है यह सबी चीज़े यहां पर बताई गई है ठीक है तो यहां पर आप देखेंगे कि बदली हुई कटाउफ में 8,018 केवल सिच्छा मित्र ही सामिल किये जाएंगे जिसका नुकसान शामान जो अभ्यार्थी है उनको यहां पर देखना पड़ेगा क्योंकि यह पूरे जो अभ्यार्थी हैं लगबख शामान कैटेगरी में ही जाने वाले हैं और इसके बाद 7,000 के आसपासी सीटे बचेंगी और यह जो भरती पिकलिया है वो 60-65 पर पूरी होगी जो उच्छे मेरिट के अभ्यार्थी ह को निकती पत्र यहां पर वितरित किये जाएंगे यह सूचना यहां पर मिल जाएगे लेकिन यह सभी चीज़े इतनी आशान नहीं होंगी बाकी आपको समय आने पर सभी चीज़े क्लियर हो जाएंगी आगे कि जो जानकारी होगी वो आपको दी जाएगी अगर यह जानकार या पशांदाई हो तो वीडियो को लाइक शेर करने के साथ चैनल को सब्सक्राइब करके बिल आइकन जरूर दबा लीजिएगा